नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल इंग्लिश डोज अभी में और मैं हूं अभिनव श्रीवास्तव। तो मित्रों, यहां पर जो न्यूज़ निकल के आई है वो आपके ट्वेल्थ cbse एग्जामिनेशन से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए है। आपको बता दें कि आप सभी के लिए यहाँ पर दोस्तों ये जो न्यूज़ है वो आपके रिजल्ट का जो बेस तैयार किया गया है, मतलब cbse ने दोस्तों थर्टीन मेंबर्स ऑफ कमेटी, आपके जो लगभग तेरह सदस्य थे पैनल में, उन्होंने दोस्तों यहाँ पर आपके रिजल्ट को किस आधार पर, किस बेसिस पर आपका रिजल्ट आपको आउट किया जाएगा वो यहाँ पर बताया है कि आपको किस आधार पर पास किया जाएगा। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि आपकी इस बार एग्जामिनेशन नहीं हो पाई है, तो इस वजह से क्या रहेगा आपका आधार, किस आधार पे आपको पास किया जाएगा। आपको मैं ये भी बताऊंगा कि बोर्ड पॉलिसी आपकी क्या रहेगी, क्वालिफिक आपका मतलब जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन आपका है इसका बोर्ड पॉलिसी क्या रहेगी, या स्टूडेंट्स अगर कोई, कोई भी स्टूडेंट अगर सेटिस्फाई नहीं है आपके असेसमेंट से तो वो क्या करेगा, या फिर दोस्तों उसकी क्या पॉलिसीज़ रहेंगी उनकी सेकंड कंपार्टमेंट एग्जाम देने की या फर्स्ट कंपार्टमेंट की या फिर प्राइवेट या पत्राचार करने की। तो सारी जानकारी से पूरी पॉलिसी को आज मैं एकदम एक एक पॉइंट क्लियर करके आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, आप देख सकते हैं for tabulation of marks for class 12th board examination 2021 and it is your summary of the policy। तो बहुत ही कम शब्दों में आपको समझाऊंगा, देखिए समझिए। देखिए, due to cancellation of the board examination, the assessment of theory portion of 80, 70, 60, 50, 30 marks will be done by the school based on the following. अब दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको जो मार्क्स दिए जाएंगे, आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा, वो किस बेसिस पे होगा मैं आपको बता दूं। देखिए class 12th में आपको जो कंडीशंस यहाँ पर रहेंगी अप्लाइड होंगी वो मैं आपको बता दूं, चलेगा और इसका क्या सिस्टम मैं आपको पूरा बता दूं। देखिए class 12th का जो आपका रहेगा तो आप देख सकते हैं marks based on unit test, mid term examination and pre board examination, तो इसका दोस्तों 40% आपका लिया जाएगा। Marks based on the theory component of final examination, जो भी दोस्तों आप नाइन्थ एग्जाम नाइन्थ क्लास में दोस्तों जो भी आप मार्क्स पाएंगे उसका 30% यहाँ पर लिया जाएगा। और आपके क्लास टेंथ में जो भी आपका एवरेज है आपके थ्योरी कंपोनेंट्स का, ठीक है, आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि marks based on average theory component of best three performing subject out of main five। मतलब आप ये बात समझ लीजिए कि आपके जो फाइव सब्जेक्ट्स दोस्तों टेंथ क्लास में होते हैं तो इसमें से जो आपके बेस्ट थ्री हैं, बेस्ट थ्री का दोस्तों एवरेज लिया जाएगा और वहां पर दोस्तों उसका थर्टी परसेंट यहां पर लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर आपका ये कंडीशन आपके सामने मैंने रख दी है पूरी पूरी किसी, और आपको मैं आगे ये पूरा पॉइंट अभी क्लियर करने वाला हूं कि किस बेसिस पर आपको क्या किया जाएगा। तो आपको ये बता दें कि सबसे पहले जो आप टेंथ हैं, मैं आपको शॉर्ट में बात समझा दूं कि टेंथ का दोस्तों थर्टी परसेंट, आपके इलेवेंथ का भी दोस्तों थर्टी परसेंट, ठीक है, यहाँ मैंने सॉरी दोस्तों नाइन्थ बोल दिया गलती से, ये आपका इलेवेंथ है, ठीक है, इलेवेंथ का आपका थर्टी परसेंट और आपका दोस्तों ट्वेल्थ का जो रहेगा वो यहाँ पर आपका फोर्टी परसेंट के बेसिस पर लिया जाएगा। तो ये कंडीशन आपकी रहेगी, इसके बेसिस पर ही आपकी मार्क्स को तैयार किया जाएगा, तय किया जाएगा, ठीक है। अब आगे आपको पूरी एग्जामिनेशन के बारे में समझा देता हूँ पूरा क्या है। Marks of the practical और इंटरनल असेसमेंट एसेट्रा एटसेट्रा आपका of class twelfth will be on actual basis as uploaded by the school on the CBSE portal. मतलब CBSE पोर्टल पे दोस्तों जो भी आपके मार्क्स अपलोड किए जाएंगे उन्हीं के बेसिस पे आपका यहाँ पर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। अब आपको यहाँ बताने वाला हूँ आपका असेसमेंट का बारे में, उसका पूरा एकदम एक एक पॉइंट आपको समझा दूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टेबल दी हुई है और आप सपोज that आप मान लीजिए कि आप यहाँ पर जैसे एटी किसी का एटी के अकॉर्डिंग हम देखें तो मान लीजिए क्लास हमें टेंथ का कितना थर्टी लेना है, बेस्ट थ्री का, तो ये ट्वेंटी फोर हो गया। उसके बाद आपका जो यहाँ इलेवेंथ है उसका भी थर्टी परसेंट, तो ये आपका ट्वेंटी फोर। और क्लास ट्वेल्थ में जो दोस्तों आपका मिड टर्म एग्जामिनेशन या प्री आपका एग्जामिनेशन हुआ उसका आपका फोर्टी परसेंट लेने के बाद आपका प्रैक्टिकल में मान लीजिए आपको ट्वेंटी मिल जाता है, ठीक है। तो अब आपको ये Tabulation के बाद में आपको जो टोटल मार्क्स यहाँ मिलेंगे तो ये आपका टोटल होने के बाद में ये क्लास ट्वेल्थ में आपको फिफ्टी टू मार्क्स मिलेगा। तो ये कंडीशन है यहाँ पर आपके सामने, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ पर बता दूं कि आपको किस बेसिस पर आपके मार्क्स का, अ, थ्योरी मार्किंग का जो रेशियो लेना है, उस मतलब जो आपके थ्योरी के मार्क्स हैं वो आपको कैसे दिए जाएंगे वो आपको बताने वाला हूं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the computation of theory marks of class twelfth will be based on the performance in one or more unit test, mid term या प्री बोर्ड एग्जामिनेशन जो भी आपकी दोस्तों होगी उसी के बेसिस पर आपको लिया जाएगा। और आपको बता दें the result committee of the school में decide weightage to be given to each exam based on the credibility and reliability of the assessment. अब मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दें कि मतलब दोस्तों एक बात और है कि आपकी जो कमेटी रहेगी वो इस चीज़ को तय करेगी कि आपका जो बेस्ट, अ, मतलब आपका फुल वेटेज आपको किस कंपोनेंट में दिया जाएगा और आप कितना मतलब आपको ये भी ये चीज़ रहेगी कि सभी स्कूल्स को देखते हुए आपकी जो कमेटी है वो उसका रिजल्ट जो आउट किया जाएगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अनदर स्कूल रिजल्ट कमेटी में decide to give equal weightage to pre board and mid term. मतलब सभी को इक्वल ही तरीके से लिया जाएगा, ये नहीं है कि आपको मिड टर्म में ज़्यादा एग्जामिनेशन में मार्क्स दे दिए गए या ऐसा कुछ नहीं रहेगा। इक्वलिटी इक्वली एक, आ, रहेगा, एक तरीके से पूरा आप कह सकते हैं कि ऑनेस्टली वर्क होगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर देख लीजिए क्लास इलेवेंथ का जो थ्योरी मार्क्स है और उसके बाद क्लास टेंथ, मैंने जैसा आपको बताया कि आपके थ्री जो बेस्ट आपके रहेगी मार्किंग आपके क्लास टेंथ में उसको लेंगे आपके फाइव सब्जेक्ट्स में से, ठीक है, और उसी के बेसिस पे आपका थर्टी परसेंट आपका ले लिया जाएगा, ठीक। अब आपको मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आपका दोस्तों एक पॉइंट और इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको जैसे जो मार्किंग आपकी की जाएगी तो वो किस तरह से और क्या रहेगा उसका कंडीशन, तो आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कि अगर मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर ले चलूँ कि आपका मान लीजिए अब उसका क्वालिफाइंग जो पॉलिसी इनकी है बोर्ड की वो क्या है। देखिए, in case any student is not able to meet the qualifying criterion, he or she will be placed in essential repeat और कंपार्टमेंट कैटेगरी। दोस्तों मान लीजिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जो पास नहीं हो पा रहा है किसी कारणवश, जैसे अगर उसका हम अगर रेशियो के अगर इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखें और वो पास नहीं हो पा रहा है आपके ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में, तो आपको क्या है, तो उसके लिए दोस्तों उसे एक कंपार्टमेंट कैटेगरी या एसेंशियल रिपीट कैटेगरी में डाल दिया जाएगा और उसके बाद वो दोबारा एग्जामिनेशन दे पाएगा। तो अब मैं आपको एक बात और बता दूं कि मान लीजिए किसी स्टूडेंट को मार्क्स मिलते हैं, यहाँ पर यह भी मेंशन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं it is already mention here, student who are not satisfied with the assessment done based on the policy will be given an opportunity to appear in examination to be conducted by the board when conditions are con-, con-, sorry दोस्तों, यहाँ पर by the board when conditions are conducive for holding the examinations। मतलब जब आपकी मतलब जो एग्जाम जो आपकी कंडीशंस समय जो क्रिटिकल कंडीशंस हैं, जब भी दोस्तों ऐसी कंडीशन बनती है कि आपका एग्जामिनेशन लिया जाए बोर्ड के द्वारा तो लिया जाएगा और आप उसमें as per this policy marks scored in later examination will be considered as final. तो मतलब आप जो फाइनल एग्जामिनेशन बाद में देंगे, अगर आप सेटिस्फाई नहीं है तो आप दोबारा एग्जामिनेशन दीजिए, जो भी मार्क्स आपके उसमें आएंगे आपके वही मार्क्स माने जाएंगे आपके फाइनल। और आपको यहाँ लास्ट में बता दूं कि अगर कोई मान लीजिए सेकंड कंपार्टमेंट चाहता है या प्राइवेट या पत्राचार पॉलिसी को देख लीजिए आप यहाँ पर, फॉर प्राइवेट पत्राचार and second chance compartment candidates examination will be conducted by the board as and when the conditions become conducive for conduct of such examination, the detail will be noticed in due course. तो वही चीज़ है, मैंने जैसा बताया कि आपका दोबारा एग्जामिनेशन होगा, आप दोबारा एग्जामिनेशन दीजिए, जितने भी मार्क्स आपके आते हैं आपको फाइनल एग्जामिनेशन के बेसिस पर वही आपका एज अ रिजल्ट आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको एक एक पॉइंट समझाने की कोशिश की है, जो भी मेन मेन था दोस्तों, ये लेटर तो बहुत ही, आपका इसमें और भी चीज़ें दी हुई हैं, लेकिन मैंने आपको जो आपके लिए इंपॉर्टेंस रखता है मैंने वो आपको बताया है। मेन में आप इतना याद रखिए कि आपका फॉर्मूला जो है वो thirty is to ratio thirty is to ratio forty, ये आपका फॉर्मूला है और इसी बेसिस पे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, आपको अगर मैं शॉर्ट में समझा दूं तो आप ये इतना समझ लीजिए कि ये आपका फॉर्मूला रहेगा, मतलब आपका टेंथ का thirty percent, eleventh thirty percent, twelfth forty percent weightage के बेसिस पर आपको ट्वेल्थ के टोटल मार्क्स आपके तय किए जाएंगे। और आपको ये भी बता दें कि आपके जो टेंथ, आपका टेंथ और इलेवेंथ, ये दोनों का दोस्तों बेस्ट थ्री, जैसा मैंने बताया कि बेस्ट थ्री आपका लिया जाएगा और उसी बेसिस पर आपका थर्टी परसेंट लिया जाएगा। और आपका ट्वेल्थ में जो यूनिट आपके एग्जामिनेशन होते हैं या मिड टर्म एग्जामिनेशन या प्रैक्टिकल जो आपके हैं उसका फोर्टी परसेंट दोस्तों लेने के बाद में तीनों को एकदम टोटल मार्किंग के साथ में आपका मार्क्स कैलकुलेट करके आपको आपका रिपोर्ट कार्ड दिया जाएगा, मतलब तैयार करके, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने पूरी जानकारी से आपको अवगत करा दिया है। यदि आप चाहते हैं कि आपको पूरी जानकारी सबसे पहले मिले या पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आप चाहते हैं कि आपको हर न्यूज सबसे पहले किसी भी सेक्टर की हो आप तक पहुंचे, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को, यदि आप मेरा प्रयास आपको लगा है कि मैं सफल हुआ हूं, आप संतुष्ट हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर शेयर करें ताकि अन्य भाई या बहनों तक ये बात ज़रूर पहुंच जाए, उन जो भी उनके मन में डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। तो यही उम्मीद करता हूं कि आप सेटिस्फाई यदि होंगे तो आप वीडियो को लाइक करके शेयर भी करेंगे, और यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दोस्तों टच करिएगा। और हाँ, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर लिंक दे रखा है टेलीग्राम ग्रुप का, तो आप वहाँ भी मुझसे जुड़ सकते हैं, जिससे आपको मैं पीडीएफ और अदर जो भी आपके इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स रहेंगे, जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंस रखते हैं, वहाँ भी मैं आपको सेंड कर दूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो।